कि यूटूब चैनल पे आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके सामने एक नई सूचना के साथ उपस्थित हुआ हूँ तो सूचना जो हमारी है वो सारा से रिलेटेड है जो अभी आप देख रहे हैं कि सारा सेवी का जो प्रक्रण जिस तरीके से च इनवेस्टर की तरफ से केस दर्ज हो गया है और इतमे सारा स्री जो हमारे है सुप्रतराय सारा जी उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत यहां पर तयार हो गयी है लोगों का कहना है कि करीब दो साल से पेमेंट के लिए हम लोगों को दोड़ाया जा रहा है और पेमेंट अ नॉन वेरेबल वारेंट अगर जारी कर दिया जाता है तो एक बाग फिर से सारा स्री को जेल जाना पड़ जाकता है लेकिन अभी देखा ये जा रहा है कि जिस तरीके से ये सारा से भी प्रक्रण चल ला है तो इसमें हम लोग भी ये चीज नहीं कलियर कर पा रहे हैं कि ये प्रक्रण आखिर कब तक चलेगा यहाँ पर पेमेंट की जो बात हो रही है कभी बोला जाता है कि दो महीने वेट के रहे हैं कभी तीन महीने वेट करें और कभी-कभी मलब जो भी इस तरीके के न्यूज होती है पेपर में भी आ जाती है या पब्लिशिटी भी हो जाती है लेकिन कोई पेमेंट का अभी तक की कोई डेट क्लियर नहीं कर पा रहे हैं कि मलब किस तरीके से पेमेंट होगा तो ये बात हम जो आपको इस समय जो सुचना आपको प्रेसिस की जा रही है वो अमबाला से आई हुई है जिसमें कि इन्वेस्टर कंपनी के ओफिस जा रहे हैं और उनको पेमिंट नहीं मिल ला है ये वाक्या करीब दो साल से चल ला है और वहां के लोग जो भी इन्वेस्टर है वो इतना ज्यादा परसान हो चुके हैं कि इस समय वो मलब किसी की भी सुनना नहीं चाहते हैं क्योंकि दो साल से उनको यही टरकाया जा रहा है की पेमिंट मैंने बार बाद हो गा 5 दीन दीन के बाद होगा और जो अप जमा करता है जो हमारा इंसस्मेश्ट चलो कि वहार 1 दीन के बाद मैंने अबार के बाद payment हो जाएक तसली लेके जाता है लेकिन फिर उसी पर दुबारा जब जाता है तो पता चलता फिर उसको एक आगे की डेट मिल जाती है तो इस तरीके से हमारे जितने भी इन्वेस्टर हैं वो बहुत ही ज़्यादा खफा हो चुके हैं और इसके लाबा जितने भी हमारे जो साथी वरकर्स हैं जो कि वहाँ पर काम कर रहे हैं जिनोंने अपने इन्वेस्टर का पेमेंट वहाँ पर लगवा रखा है तो वो भी इस समय बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे हैं क्योंकि उनको भी यही चीज बोली जाती है कि भही आप पेमेंट क्यों नहीं करवा पा रहे हैं लेकि अंदर की तरफ से कोई भी सुनवाई नहीं हो पा रही है कि पेमेंट किस तरीके थे किये जाएं वहाँ पे केवल बस यही बोला जाता है कि आगे जब तक कोई फर्दन इंफॉर्मेशन नहीं आती है पेमेंट के लिए तब तक हम लोग आपको कुछ भी नहीं बोल सकते हैं वहाँ पे एजेंटों के उपर दबाव भी बनाया जा रहा है कि आप एक मलब हमारे पार इंवेस्टमेंट के लिए आपका कस्टमर से उनकी एबडी लेके आईए और एबडी के एवज में आप अपने आधे पेमेंट मलब 50% का पेमेंट आप एबडी के मर्फत करवा सकते हैं लेकिन चुकि जिस तरीके से सारा सेवी का प्रक्रण हमारा यह चला है तो इस समय कोई भी इंवेस्टर एक नया एमाउंट लगाने के लिए कोई भी तैयार नहीं है क्योंकि एक समय ऐसा था जब कंपनियों पर लोगों का इतना फेद था कि अगर आदमी मलब या जो भी इंवेस्टर है उसके सामने कर सारा का नाम ले ले लेते थे तो वो फट से यह बोलता था कि ठीक है भी हमें कोई जानकारी नहीं चाहिए आप हमारा इन जो भी आमाउं करीब दो हजार बारा और तेरा के बीस से स्टार्ट हुई है अगर हम तेरा को भी ले लेते हैं तो करीब करीब हमाय इस समय आठ साल से ओवर हो चुका है जो कि इंवेस्टरों का पेमिंट अभी तक नहीं हो पाया है